सब्सक्राइब कीजिए हमारे channel English tutorials Ashish sir को और इस बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप पा सकें हमारे चैनल की लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले।
Students, welcome to our channel English Tutorials Ashish sir. I am Hemlata Sharma. चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं current affairs का। First question is, N R I pension योजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? एनआरआई पेंशन योजना, आंसर is Kerala. Answer क्या है अपना? केरल। केरल के गवर्नर कौन है? केरल के गवर्नर है P Sathasivam, P Sathasivam, P Sadasivam. और इस जो पेंशन योजना है इसके अंदर पांच लाख रुपए वन टाइम पेमेंट किया जाएगा। तो सीधा सा हमें याद रखना है कि जो एनआरआई पेंशन योजना है वो केरल राज्य की है और इसमें पांच लाख रुपए वन टाइम पेमेंट किया जाएगा। अब अभी तो हमें क्वेश्चन याद है, लॉन्ग टाइम तक याद करने के लिए मैंने एक इसमें ट्रिक निकाली है कि एक लड़की है जिसकी शादी नहीं हो रही थी और उसने शर्त रखी कि मैं सिर्फ एक एनआरआई से ही शादी करूंगी, मैं केवल एक एनआरआई से ही शादी करूंगी, केवल केवल ओनली, मैं केवल किससे शादी करूंगी? एनआरआई से ही शादी करूंगी। तो केवल केरल, केवल केरल, तो एक जैसे से वर्ड्स हैं तो हमें याद रहेंगे कि एनआरआई अगर वर्ड आता है तो हमें क्या, कौन सा स्टेट याद करना है? केरल। I think आपको ये क्वेश्चन अभी याद हो गया होगा। मेरा उद्देश्य मोटो यही है कि जितने भी समय जितने भी समय में आप मेरा वीडियो देखते हैं, दस मिनट पंद्रह मिनट में जितने क्वेश्चंस अपन करते हैं आपको वहीं पे वो क्वेश्चन याद हो जाए। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा, किस डिपार्टमेंट द्वारा आरडीपी इंडिया दो हज़ार उन्नीस ऐप लॉन्च किया गया है? हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा आरडीपी इंडिया ऐप लॉन्च किया गया है? आरडीपी क्या है? आरडीपी है Republic Day Parade, Republic Day Parade, ये इसकी फुल फॉर्म है। और ये ऐप लॉन्च किया गया है रक्षा मंत्रालय के द्वारा। हमारी रक्षा मंत्री कौन है? हमारी रक्षा मंत्री है निर्मला सीतारमण। कौन है? निर्मला सीतारमण। और इस ऐप में है क्या? इस ऐप में है जो हमारी रिपब्लिक डे परेड से रिलेटेड जितनी भी जानकारियां हैं, जैसे किसे राष्ट्रीय बाल पुरस्कार प्राप्त हुआ है, राष्ट्रीय शक्ति पुरस्कार क्या किसे प्राप्त हुआ है, और जो राजपथ पर जो परेड होती है उसके बारे में जानकारी है, ऑर्डर ऑफ the मार्च है, तो उन ऐसी सभी जानकारी हमें किस ऐप में मिलेगी? आरडीपी इंडिया दो हज़ार उन्नीस में। सीधा सा हमें बहुत आसानी से याद रह जाएगा रिपब्लिक डे परेड, और इसमें मिलिट्री से ये रक्षा मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया। Question number third, visually impaired के लिए कौन सा एंड्रॉइड ऐप डेवलप किया गया है जिसकी विशेषता यह है कि यह करेंसी नोट्स को भी पहचान सकता है। ये क्वेश्चन इसलिए current affairs में है क्योंकि इससे पहले भी जो विजुअली इम्पेयर्ड विजुअली इम्पेयर्ड जो दृष्टिबाधित लोग हैं जिनको दिखाई नहीं देता, तो कुछ अक्षमता होती है, इनकेपेबिलिटी होती है, तो उनके लिए पहले से एंड्रॉइड ऐप डेवलप्ड किए गए हैं। लेकिन ये जो एंड्रॉइड ऐप है इसकी खास बात यह है कि ये करेंसी नोट को भी पहचान सकता है। तो इस ऐप का नाम है रोशनी। बहुत आसानी से याद रह जाएगा, विजुअली इम्पेयर्ड जिसका अपोजिट अपन एंटोनिम के रूप में अगर माने तो क्या हो जाएगा, रोशनी, जो कि हिंदी का वर्ड हो गया। तो बहुत आसानी से याद हो गया, visually impaired word Android app is Roshni. Question number four, W H O World Health Organization South East Asia का रीजनल डायरेक्टर किसे री अपॉइंट किया गया है, इन्हें दोबारा नियुक्त किया गया है, वो है पूनम खेत्रपाल। किसे नियुक्त किया गया है? पूनम खेत्रपाल को। डब्ल्यू एच ओ क्या है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है और इन्हें इसमें नियुक्त किया गया है पूनम खेत्रपाल को। इनका जो ड्यूरेशन रहेगा वो फाइव इयर्स का रहेगा, मीन्स इन्होंने पांच साल पहले इनका हो गया है और दोबारा पांच साल के लिए इन्हें अपॉइंट किया गया है। अब इसमें बात करते हैं जो डब्ल्यू एच ओ है वो हमारे यू एन ओ की बहुत ही अच्छी संस्था है। तो इसमें जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? उसका हेडक्वार्टर है Geneva, Geneva Switzerland, Geneva Switzerland. और इसके जो डी जी हैं, डी जी हैं Tedros Adhanom, Tedros Tedros Adhanom, Tedros Adhanom. ये दोनों ही चीजें आपको विशेष तौर पे याद रहनी चाहिए। ये जो नाम है पूनम खेत्रपाल, ये तो आपको याद रखना ही है कि जो रीजनल डायरेक्टर नियुक्त किए गए हैं, लेकिन जो डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जेनेवा में। और इनके जो डी जी है, डायरेक्टर जनरल है टेड्रोस एड्रोनोम, वो भी आपको नाम याद रहना चाहिए। इस बार एग्जाम में पूछा भी गया है और आगे भी पूछा जाएगा। एक चीज अपन इसमें और ट्रिक निकाल सकते हैं कि जो डब्ल्यू एच ओ, यहाँ पे एच, एच किसको रिप्रेजेंट करता है? हेल्थ। हेल्थ मीन्स स्वास्थ्य, तो स्वास्थ्य, health body related, health body ये वर्ड एक जैसे है, एक साथ रिलेट कर सकते हैं अपन इनको। तो जीन, जेनेवा, जेनेवा जीन से रिलेटेड कर सकते हैं कि जीन किस में पाए जाते हैं, हेल्थ बॉडी से रिलेटेड है। तो जहां पे भी जेनेवा वर्ड आएगा it means जो आपका हेल्थ वर्ड आएगा मीन्स आपका किस से रिलेटेड है, वो जेनेवा से है। तो आपका आंसर हो गया W H O South East Asia का रीजनल डायरेक्टर किसे रीअपॉइंट किया गया है? पूनम खेत्रपाल को। एक इसमें और नोट कीजिएगा कि जो विश्व स्वास्थ्य दिवस है वो भी सात अप्रैल को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? सात अप्रैल को। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस, सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को डब्ल्यू एच ओ की स्थापना की गई थी, इसीलिए सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। क्लियर है पूरा question. Health Jean Geneva Switzerland, अभी रीअपॉइंट किया गया पूनम खेत्रपाल को, और वर्तमान इसके जो डी जी हैं वो हैं Tedros Adhanom. Question number five, दुनिया का दूसरा स्टील उत्पादक देश कौन सा बना है? सीधा सा डेटा क्वेश्चन है, अपन को याद करना है। पहला इसमें स्थान आता है चाइना का, और सेकंड रैंक पे पहले आता था जापान, और अभी जो स्थान प्राप्त किया है वो है भारत। तो भारत है अब वो प्रोग्रेस कर रहा है, तो स्टील उत्पादक में दूसरा देश बन गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, पुलिकट दिवस कब मनाया जाएगा? पुलिकट दिवस अभी मनाया नहीं गया है, ये मनाया जाएगा दो फरवरी दो हज़ार उन्नीस को। कहाँ मनाया जाएगा? ये मनाया जाएगा आपका तमिलनाडु में। पुलिकट जो दिवस है, जो वार्षिक दिवस मनाया जाएगा, ये आठवां वार्षिक होगा और ये मनाया जाएगा आपका तमिलनाडु में। कौन से नंबर का है ये? आठवां वार्षिक, और कहाँ मनाया जाएगा? तमिलनाडु में। क्वेश्चन नंबर सेवन, युवा स्वाभिमान योजना किस राज्य के द्वारा लॉन्च की गई है? युवा स्वाभिमान योजना किस राज्य के द्वारा, इसमें स्टेट का नाम पूछा गया है, स्टेट है आपका एम पी। पहले ये बताएं कि एम पी के जो सी एम है वो उनका क्या नाम है? एम पी के सी एम का नाम है कमलनाथ, मिस्टर कमलनाथ। एम पी के जो सी एम है वो है कमलनाथ। और वहां के गवर्नर कौन है? सभी को इसका आंसर आता है डेफिनेटली। एम पी के गवर्नर है आनंदीबेन पटेल, आनंदीबेन पटेल, आनंदीबेन पटेल। अब अपन इसे भी बहुत आसानी से याद कर सकते हैं कि जो युवा स्वाभिमान योजना है, युवा स्वाभिमान, युवा युवाओं के लिए ही बेसिकली ये योजना चलाई गई है और इसके अंतर्गत जो अर्बन सेक्टर के लिए चलाई गई, ये ध्यान रखिएगा कि ये रूरल सेक्टर के लिए नहीं है, ये अर्बन सेक्टर के लिए योजना एम पी के स्टेट एम पी स्टेट के द्वारा चलाई गई है। Question number eight, a brief history of time पुस्तक के लेखक कौन है? Stephen Hawking. Stephen Hawking को सभी जानते हैं। इनके मोटर न्यूरॉन नामक बीमारी के कारण इनका जो बॉडी है वो लकवाग्रस्त हो गया था। इनके थीसिस का नाम है प्रॉपर्टीज ऑफ एक्सपेंडिंग यूनिवर्स। ये इनके बारे में कुछ एडिशनल चीजें थी। अब अपन याद कर सकते हैं कि इनको बुक को याद कैसे करें, तो जैसे हॉकिंग्स नाम का, हॉकिंग्स कंपनी का, हॉकिंस हॉकिंस कंपनी का प्रेशर कुकर आता है। क्या आता है? प्रेशर कुकर, जिसमें खाना क्या होता है, बहुत ही शॉर्ट टाइम, ब्रीफ टाइम में अपना खाना बन जाता है। तो इसको अपन याद कर सकते हैं कि brief history of time, brief short of time, ये पुस्तक किसकी है? स्टीफन हॉकिंग की। हॉकिंस, हॉकिंग, बहुत आसानी से एक बार अपन ने याद किया, आ, हमें मेमोरी में सेव हो जाएगी ये चीज कि ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम है, तो अपना आंसर क्या होगा? Stephen Hawking. Question number nine, Dharma guardian दो हज़ार अठारह किन दो देशों के मध्य हुआ? ये कोई धर्म से रिलेटेड चीज नहीं है, ये एक मिलिट्री एक्सरसाइज है। क्या है ये? Military exercise. और ये कहाँ पर हुई थी? ये हुई थी आपकी मिजोरम में। और किस किस के बीच हुई थी, मेनली क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा, तो अपना आंसर है भारत व जापान। तो धर्म गार्जियन दो हज़ार अठारह किन दो देशों के मध्य हुआ? आंसर is Bharat और Japan. Question number ten, the road ahead पुस्तक का नाम है, फिर से एक बुक है the road ahead, पुस्तक के लेखक कौन है? Bill Gates. इसको भी अपन याद कर सकते हैं कि इजी सी अपन ट्रिक बना सकते हैं अपनी कि जो बिल गेट्स है मोस्ट बिलेनियर मिलेनियर पर्सन है, तो उनकी जो रोड है, उनकी जो सड़क है वो हमेशा कैसे जाती है? अहेड, आगे की तरफ जाती है, कभी भी बैक नहीं होती। तो Bill Gates the road ahead. Question number eleven, हाल ही में एकीकृत रिफाइनरी विस्तार परियोजना परिसर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो अपना आंसर है कोची। कोची में कहाँ पे? केरला में। सत्ताईस जनवरी को कोची केरला में, और सत्ताईस जनवरी को ये राष्ट्र को समर्पित की गई थी। इसी के साथ साथ वहां पे फाउंडेशन डाली गई थी तमिलनाडु मद्रास में एम्स के, एम्स की भी नींव डाली गई थी। ये हमें ध्यान रखना है कि अभी जो एकीकृत रिफाइनरी परियोजना है उसका उद्घाटन किया गया है कोची में पीएम मोदी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, समुद्र में खेती करने वाला देश का पहला राज्य बना है। ऐसे भारत भारत से बाहर विश्व में ऐसे अनेक देश हैं जो समुद्र में खेती कर रहे हैं, लेकिन भारत में खेती करने वाला देश का पहला राज्य बना है गुजरात। गुजरात का लगभग जो कोस्टल एरिया है वो है सोलह सौ किलोमीटर, तो उसका काफी बेनिफिट रहेगा और ये हमारे देश का पहला राज्य बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन है। पहला ये जो ट्यूलिप उद्यान कहाँ बनाया जाएगा? तो ट्यूलिप उद्यान एक अभी जम्मू कश्मीर में भी है और अभी फिलहाल जो ट्यूलिप उद्यान बनाया गया है वो बनाया गया है उत्तराखंड। उत्तराखंड में कहाँ पे? चांडक नाम की पहाड़ी है उसके पास पिथौरागढ़ जिले में। कहाँ पर बनाया गया है? चांडक पहाड़ी के पास पिथौरागढ़ जिले में उत्तराखंड में बनाया जाएगा। और उत्तराखंड के अपन अगर जो अपने राज्यपाल की बात करें तो उत्तराखंड के राज्यपाल कौन है? बेबी रानी मौर्य। इनके बारे में एक्स्ट्रा चीजें अपन देख रहे हैं। ये उत्तराखंड के राज्यपाल कौन है? बेबी रानी मौर्य। इन्हें जितनी बार अपन रिपीट करेंगे उतनी बार हमें ज्यादा से ज्यादा ये याद रहेंगे। जितने भी जो राज्यपाल है, मुख्यमंत्री है, राजधानी है, मुद्रा है, तो उत्तराखंड के राज्यपाल कौन हुए? बेबी रानी मौर्य। और मुख्यमंत्री कौन है वहां के? त्रिवेंद्र सिंह रावत। त्रिवेंद्र सिंह रावत।
Trivendra Singh Rawat. अब इस क्वेश्चन को भी हमें बहुत अच्छे से याद कर सकते हैं कि जैसे ही आ, किस आ, उसने अपनी फ्रेंड को ट्यूलिप का फूल दिया, ट्यूलिप दिया, तो उसने उससे उत्तर मांगा। उससे क्या मांगा? उत्तर मांगा आ, कि ये आपको जो फ्लावर है वो कैसा लगा। तो उसका जो उत्तर था, बेबी का उत्तर कैसा था, वो बेबी ने उत्तर इस प्रकार का दिया। तो आपको बेबी बेबी क्या है, वहां की गवर्नर है बेबी रानी मौर्य। उत्तराखंड राज्य है जहां पे ट्यूलिप उद्यान बनाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, अटल सेतु गोवा की कौन सी क्षेत्रीय नदी पर स्थित है? गोवा की रीजनल रिवर है उसकी बात चल रही है, तो अटल सेतु वो बनाया गया है गोवा की मंडोवी नदी पर। कहां पर बनाया गया? मंडोवी नदी पर। इसका जो इनॉग्रेशन किया गया है वो किया गया है गोवा के सी एम। गोवा के सी एम कौन है? मिस्टर मनोहर पर्रिकर। मनोहर पर्रिकर, उनके द्वारा इसका इनॉग्रेशन किया गया है। इनके साथ में और कौन थे? इनके साथ में थे union minister mister Nitin Gadkari. एक और इनके साथ यूनियन मिनिस्टर थे यूनियन आयुष मिनिस्टर, जिनका नाम आपको बताना है कौन है, जिनका नाम है श्रीपद येसो नाइक। और ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, AYUSH minister, union AYUSH minister कौन है? Shripad Yesso Naik. Shripad Yesso Naik. Question number fifteen, हाल ही में एंटी रेडिएशन मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किसने किया है? वो किसने किया है? D R D O. किसने किया है? D R D O. D R D O stands for Defence Research and Development Organisation. इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है डी आर डी ओ का? डी आर डी ओ का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। डी आर डी ओ का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली। और डी आर डी ओ के अध्यक्ष कौन है? जी सतीश रेड्डी। जी सतीश रेड्डी। इसका जो मोटो है वो मोटो है आपका बलस्य मूलम विज्ञानम, और इंग्लिश में अगर कहें तो strengths origin is in science. और ये क्या है एंटी रेडिएशन मिसाइल? ये जो रेडिएशन है किस तरीके के रेडिएशन के लिए एंटी है ये ये जो रेडार राडार से जो रेडिएशन निकलती है उसके लिए ये एंटी रेडिएशन मिसाइल का निर्माण किया गया है। चलिए नेक्स्ट आप अपने बात करते हैं, आपके लिए बहुत ही एक इंटरेस्टिंग और बहुत ही यूजफुल आपके लिए है, टेस्ट आपको देना है। जो भी सेशन मैंने आज तक बनाए हैं उन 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 पर बेसिस आपके लिए टेस्ट बनाया गया है, जो आपको वीडियो को पॉज करके आपको इनके आंसर देने हैं। आप क्वेश्चन देख लीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन है विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। सेकंड क्वेश्चन is अभी हाल ही में गूगल पर चार सौ करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया। Third question Swami Vivekananda life time achievement पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया है। फोर्थ क्वेश्चन राष्ट्रीय का राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव दुनिया का सबसे धनी फुटबॉल क्लब को चुना गया है। चलिए आंसर देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन is विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है सोलह सितंबर को। कब मनाया जाता है? सोलह सितंबर को। किस देश ने गूगल पर चार सौ करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया? Answer is France.
Swami Vivekananda life time achievement पुरस्कार प्राप्त हुआ है बजरंग लाल को। राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? चौबीस जनवरी को। दुनिया का सबसे धनी फुटबॉल क्लब किसे चुना गया है? Real Madrid. चलिए आज का सेशन यहीं पे समाप्त होता है। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो जरूर इसे शेयर और लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।